नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel farmer advisor में। आज हम आपको दो नन्हे पशुपालकों से मिलवाएंगे जिनका पशु प्रेम देखकर आपको बहुत अच्छा लगेगा। आज के समय में जब हमारा युवा इस पशुपालन के व्यवसाय से दूर होता जा रहा है, तब ये नन्हे पशुपालक हम सबके लिए प्रेरणा स्रोत के समान हैं। देखिए, कृषि व पशुपालन हम भारतीयों के खून में है और अगर हम उससे दूर होंगे तो नुकसान ही उठाएंगे। तो आइए देखते हैं वीडियो, शायद इन दोनों भाइयों को देखकर हमारा देश का जो युवा है वो जागृत हो जाए। तो शुरू करते हैं वीडियो, लेकिन उससे पहले मेरा आप सबसे विनम्र निवेदन है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि इस चैनल पर कोई भी नई वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। नमस्कार छोटे भाई, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel farmer advisor में।
नमस्कार जी।
अच्छा छोटे भाई, सबसे पहले तो अपना नाम बता दो, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम प्रभजोत सिंह जी,
प्रभजोत सिंह जी। गांव कौन सा, पिंड कौन सा आपका?
गांव फग्गू जी, जिला सिरसा।
अच्छा, फग्गू गांव से हो, जिला सिरसा, हरियाणा से। तो छोटे भाई आप मतलब बहुत अच्छा लगा है। कितनी उम्र है आपकी? उम्र बता।
18 साल है जी।
अच्छा, तो आप अपने घर में जो है पशुपालन का आप कार्य कर रहे हो उसमें आप कुछ मदद भी करते हो या नहीं?
करते हैं जी।
अच्छा, मदद करते हैं। आपके पिता कौन कौन काम करता है, आपके पिताजी और?
हाँ, दादाजी, मैं, हाँ
अच्छा, सब परिवार मिलके। बहुत अच्छा लगा। आप जैसे स्कूल में पढ़ते हो, क्या करते हो, कॉलेज में हो?
स्कूल में है जी।
अच्छा, अभी स्कूल में हो आप, और आपका पशुपालन के प्रति इतना ध्यान है या रुझान है, देखकर बहुत अच्छा लगा। तो छोटे भाई इस बुल के बारे में थोड़ा बता देते, कितनी इसकी उम्र है? ठीक है,
इसकी उम्र 4.5 साल है जी।
4.5 साल इसकी उम्र है, ठीक है। और ये मतलब आपके घर का बच्चा है या?
हाँ जी, हाँ जी, हमारे घर के बच्चे।
ठीक है। इसकी मदर थी वो आपके पास ही थी?
हाँ, अब नहीं है, हमने सेल कर दी।
ठीक है ठीक है। इसकी मदर का क्या रिकॉर्ड था, उसका रिकॉर्ड के बाद?
20 लीटर दूध था
अच्छा, 20 लीटर दूध था इसकी मदर का, ठीक है। और इसके फादर का क्या semen कौन सा यूज़ करा हुआ था?
युवराज का।
अच्छा, युवराज का बेटा है ये, ठीक है ठीक है। तो छोटे भाई एक चीज़ पूछूंगा, जैसे आपने इसको इतना अच्छा तैयार कर रखा, अच्छा हैवी शरीर है इसका, अच्छा तंदुरुस्त है, तो इसकी डाइटिंग क्या करते हो आप, खाना क्या खिलाते हो इसको आप, दाना चारा क्या क्या देते हो इसको?
एक घर की फीड बनवाते हैं हम, वो देते हैं।
ठीक है।
बाकी सर्दी में हम गाजरें, सेब और दूध भी पिलाते हैं और बस बाकी नॉर्मल डाइट, हरा चारा।
ठीक है। ठीक है। तकरीबन दूध कितना पिला देते हो आप दिन में इसको?
दिन में 5 लीटर तो पी जाता है।
अच्छा, 5 लीटर दूध पी जाता है। और जो आप दाना कह रहे हो अपने घर में पिसवाते हो, दाना कितना दे देते हो आप इसको?
दाना तो जितना खा लेता है उतना ही दे देते हैं।
अच्छा, जितना दिल भर के खाता है दिल से उतना दे देते हो, पेट भर के देते हो।
हाँ हाँ हाँ
ठीक है। और इसकी कोई वर्जिश कराते हो, कोई इसको घुमा के लाते हो, ऐसा कुछ भी है?
हाँ, सुबह सैर करवाते हैं इसकी,
अच्छा, कितने किलोमीटर के अंदाज़तन?
करीब 3 किलोमीटर करवाते हैं।
अच्छा, 3 किलोमीटर आपकी इसकी सैर कराते हो। ठीक है। तो छोटे भाई आपने इसके कोई semen तैयार करवा रखे हैं या नहीं अभी?
नहीं नहीं, अभी करवाए नहीं है।
ठीक है। तो देखो जी, अगर आप इतना अच्छा पशुधन रख रहे हैं और अगर आपके इस अच्छे पशुधन का दूसरे किसान भाइयों को फ़ायदा ना हुआ, उसका कोई वो नहीं हो सकता नहीं, तो मेरा आपसे निवेदन है कि आप इसका semen ज़रूर बनवाएं, ताकि जो एक पशुपालक है, एक गरीब पशुपालक है, उसके पास भी एक ऐसा पशुधन हो और वो भी आपकी तरह ही समृद्धि पा सके। तो यहाँ PDFA मेले में आप इसको किसके कंपटीशन के लिए लाए हैं, किस कैटेगरी में कंपटीशन के लिए?
हाँ जी हाँ जी, ये Murrah Bull कंपटीशन होगा।
एडल्ट में।
हाँ
ठीक है, तो ये तो शायद कल होती होगी इसका तो।
हाँ जी हाँ जी।
ठीक है, ठीक है। तो छोटे भाई एक आपसे एक छोटी सी एक पर्सनल बात पूछना चाहूँगा। जैसे आप 18 वर्ष के हैं, बहुत युवा हैं, पशुपालन के अंदर आज के समय में हमारे जैसे भाई हैं जो मतलब घर पे काम ना कर कर फैक्ट्रियों में 10-10 हज़ार रुपया 7,000 रुपये की नौकरी कर लेते हैं, परंतु अपने घर में 2 भैंस रखकर दूध बेच के अपना गुजारा नहीं करते। तो आपको क्या लगता है पशुपालन में फ़ायदा है या नहीं, या फिर सब यूं ही जो लोग कहते हैं?
नहीं, बहुत फ़ायदा है, अगर शौक हो आदमी को, वो मन से करता है तो सब कुछ होता है।
अच्छा, ठीक है। तो आपके पास कितने पशु हैं तकरीबन?
हाँ जी। 15 है।
अच्छा, आपके पास 15 पशु है।
हाँ
तो आप दूध सेल आउट हो जाता है आपका?
हाँ हाँ
ठीक है, मतलब यानी कि आपका कहने का मतलब अगर कोई मेहनत करे तो पशुपालन में फ़ायदा है।
हाँ।
छोटे भाई बहुत ज़्यादा मेरे को अच्छा लग रहा है आपसे बात कर कर, दिल खुश कर दिया। जब एक आप जैसी उम्र का व्यक्ति इस तरह के कार्य करता है तो दिल खुश होता है। धन्यवाद आपका।
Thank you sir.